तो आखिरकार राजस्थान रॉयल्स की रॉयल पार्टी को क्रैश कर दिया गया है गुजरात के टाइटंस के द्वारा। जी हां, राजस्थान रॉयल्स की इस आईपीएल 2024 के सीजन में पहली हार हो चुकी है और वो भी गुजरात टाइटंस के हाथों। shubmangill की शानदार पारी और बाद में राहुल तेवतिया और rashidkhan के चमत्कारिक प्रदर्शन की बदौलत गुजरात टाइटंस ने एक असंभव सी जीत हासिल कर ली है और इस तरह से उसने अपने आप को पॉइंट टेबल में थोड़ा सा और ऊपर कर लिया है। हालांकि इस हार के साथ ही राजस्थान रॉयल्स को अपने पॉइंट तालिका में तो कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन, लेकिन उनके जीत के इस अश्वमेध रथ को रोक दिया गया है। अभी तक इस आईपीएल सीजन 17 में राजस्थान रॉयल्स एकमात्र ऐसी टीम थी जो अविजित थी, जो एक भी मैच नहीं हारी थी, लेकिन अब गुजरात टाइटंस ने उसे पहली हार का स्वाद चखा दिया है। तो क्या कुछ हुआ इस मैच में, जानते हैं इस वीडियो में। तो आज के इस मैच में shubmangill ने टॉस जीत करके राजस्थान रॉयल्स को पहले बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान रॉयल्स के बल्लेबाजों ने अच्छी खासी बल्लेबाजी की, जहां यशस्वी जायसवाल ने 19 गेंदों में 24 रन बनाए। हालांकि जोस बटलर आज रंग में नहीं दिखे। पिछले मैच में शतक लगाने वाले बटलर ने इस मैच में 10 गेंदों में मात्र 8 रन बनाए, लेकिन इसके बाद कप्तान sanjusamson ने 38 गेंदों में तेज तर्रार 68 रन ठोक डाले, जिसमें 7 चौके और 2 छक्के शामिल थे और वो नॉट आउट रहे। इनके अलावा riyanparag ने भी 48 गेंदों में शानदार 76 रन बनाए, जबकि हेटमायर ने 5 गेंदों में तेज 13 रन बनाए। और इस तरह से राजस्थान रॉयल्स ने 20 ओवर में 3 विकेट के नुकसान पर ही एक सौ छियानवे रनों का विशाल स्कोर खड़ा कर दिया। इसके जवाब में गुजरात टाइटंस की शुरुआत हालांकि ठीक-ठाक रही और पहले विकेट के लिए 64 रनों की एक बड़ी ओपनिंग साझेदारी हुई मात्र 8.2 ओवर में, लेकिन इसके बाद अचानक से दूसरा तीसरा विकेट जल्दी गिर गया और 79 रन पर ही 3 विकेट गुजरात टाइटंस के हो गए। तो यहां ऐसा लगा कि शायद अब गुजरात टाइटंस इस टारगेट को चेज नहीं कर पाएगी, लेकिन भी क्या कहें राहुल तेवतिया और rashidkhan को, इन्होंने एक असंभव सी जीत गुजरात टाइटंस को दिला दी, जिसमें बराबर का योगदान रहा विजय शंकर और शाहरुख खान का। अगर हम बात करें यहाँ बल्लेबाजों के प्रदर्शन की गुजरात टाइटंस की तरफ से, तो यहाँ पर भाई साहब साई सुदर्शन ने 29 गेंदों में शानदार 35 रन बनाए, जबकि कप्तान साहब shubmangill ने शानदार पारी खेली, 44 गेंदों में तेज 72 रन बनाए, 6 चौके और 2 छक्कों की मदद से। हालांकि मैथ्यू वेड कुछ खास नहीं कर सके, 4 रन बनाकर के आउट हुए, लेकिन विजय शंकर ने 10 गेंदों में 16 रन बनाए। यहां पर राहुल तेवतिया की प्रशंसा करनी होगी, जो, अ, बाद में रनआउट भले ही हो गए, लेकिन उससे पहले 11 गेंदों में तेज 22 रन बना चुके थे 3 चौकों की मदद से। शाहरुख खान ने भी बाद में आकर के 8 गेंदों में तेज 14 रन बना डाले, एक चौका एक छक्के की मदद से। लेकिन जो सबसे बड़े हीरो माने जाएंगे वो माने जाएंगे rashidkhan, जिन्होंने पहले तो मैथ्यू वेड का एक बड़ा विकेट लिया था और उसके अलावा उन्होंने अंतिम ओवर में जो मैच जिताऊ पारी खेली वो अविस्मरणीय रहेगी। rashidkhan ने 11 गेंदों का सामना करते हुए कुल 24 रन बनाए चार चौकों की मदद से, और इन चार चौकों में से तीन चौके तो अंतिम ओवर में ही आए। यह मैच गुजरात टाइटंस लगातार हार चुकी थी, लेकिन मैदान में खड़े rashidkhan हार मानने वाले नहीं थे। आखिरी ओवर के रोमांच में उन्होंने गुजरात टाइटंस को विनर बना दिया। जी हां, आखिरी ओवर में गुजरात टाइटंस को 15 रन चाहिए थी, गेंद आवेश खान के हाथों में थी। पहली गेंद पर rashidkhan ने चौका लगा दिया, दूसरी गेंद पर दो रन बना लिए और तीसरी गेंद पर फिर से चौका लगा दिया। और इस तरह से पहले तीन गेंद में ही गुजरात टाइटंस को 10 रन मिल चुके थे और अगले तीन गेंद में जीत के लिए पांच रन चाहिए थी। लेकिन इसके बाद चौथी गेंद पर rashidkhan ने एक रन बनाया और अगली ही गेंद पर यानी पांचवी गेंद पर राहुल तेवतिया तीन रन बनाने के चक्कर में आउट हो गए और इस तरह से आखिरी गेंद पर फिर से दो रन चाहिए थे गुजरात टाइटंस को जीत के लिए और सामने खड़े थे rashidkhan. आवेश खान ने बहुत बढ़िया गेंद फेंकी, लेकिन rashidkhan तो आज मैच जिताने के मूड में ही आए थे और उन्होंने अंतिम गेंद पर चौका मार करके गुजरात टाइटंस को शानदार जीत दिला दी। तो इस तरह से इस रोमांचक मैच में राजस्थान रॉयल्स को मिलता है जीरो, गुजरात टाइटंस को मिलते हैं दो अंक। इन दो अंकों के साथ गुजरात टाइटंस अब पॉइंट तालिका में पहुंच चुकी छठवें नंबर पर। राजस्थान रॉयल्स अब भी टॉप पर ही रहेगी। तो इस रोमांचक मैच को अगर आपने देखा है तो आपको ये मैच कैसा लगा और अब आपको गुजरात टाइटंस की दावेदारी कैसी लग रही है ipl2024 में? क्या वो एक बार फिर से यहां पर प्लेऑफ में पहुंच करके इस टूर्नामेंट का विनर बन सकता है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।